नमस्कार मैं कोकोवेदी आपका अपनी चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल हलवाई स्टैल बेसन के लटू की रेसिपी लेके आई हूँ जिसको हम बेसन और सूजी दोनों को मिक्स करके बनाएंगे सूजी आपके पास मोटी वैली बारीक वैली जो भी हो आप उसका यूज कर सकते हैं यहाँ पर हम सूजी इसलिए यूज कर रहे हैं कि हमारे लटू बिल्कुल दानेदार और हलवाईयों जैसे परफेक्ट बनकर तयार होंगे तो चलिए फिर रेसिपी बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हमने एक पैन में दो कब बेसन डाल दिया है और वन फोर्थ कब सूजी ली है सूजी को अभी हम साइड में रख देते हैं और बेसन को हम ले चलते हैं गैस की तरफ इधर हमने गैस को ओन कर दिया है और अपने बेसन को अब हम थोड़ी दे बिना घी के भूनेंगे जिससे की हमें लड़ू बनाने में बहुत ज़्यादा घी का प्रियोग नहीं करना पड़ेगा और हमारा बेसन भी अच्छे से भून जाएगा जब इसमें एक अच्छी सी खुसबू आना शुरू हो जाएगी हम इसमें तब थोड़ा थोड़ा करके घी डालना शुरू करेंगे अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले और साथ में बेल आइकन जरूर प्रस करें ताकि आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहु दालेंगे यह हमने टोटल आधा कप गी लिया है दो कप बेसन और वन फॉर्ट कप सूजी में हमने आधा कप गी निकाल कर रख लिया है अब इसको हम थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और भूनते जाएंगे जब हमारा बेसन यह इतने घी को सोख लेगा अच्छे से उसके बाद ही हम बाकी के गी को डालेंगे आपको मैं यहां पर एक बात और बताना चाहूंगी कि आप बेसन भूनेंगे तो आप उसको मीडियम फिलेम पे ही भूने क्योंकि अगर हाई फिलेम पे भूनेंगे तो बेसन का उपर से कलर चेंज हो जाएगा और बेसन हमारा अ फिर से इसको भूना शुरू करते हैं इस रेसिपी में बेसन की भूनाई ही सबसे में चीज है अगर आपने बेसन को अच्छे से भून लिया तो आपके लड़ू बहुत स्वादिस्ट बन कर तयार होंगे सारा खेल इस बेसन के भूनने का ही है तो इसलिए आप बेसन को अच् हलवाईं जैसे पारफेक्ट बन कर तयार होंगे यह मेरी कैरेंटी है 50% हमारा बेसन यहां पर भून चुका है तो अब इस स्टेज पर हम अपनी सूजी को इस बेसन में डाल देते हैं और बेसन और सूजी दोनों को एक साथ भूनना शुरू करेंगे सूजी कम टाइम लेती कि दोनों एक साथ भून कर तयार हो जाएंगे अगर आपको हमारी आज की यह पेसन के लड्डू की रेसिपी पसंद है तो प्लीज एक लाइक जरूर करिएगा और ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स और फैन्ली में शेयर भी करिएगा सूजी और बेसन दोनों को चुरू करते हैं इसमें खुस्बू तो आने लगी है लेकिन अभी इसकी भूनाई थोड़ी बाकी है अभी हमें इसकी भूनाई और करनी है हमें इसको तब तक भूनना है कि जब तक इसका घी रिलीज ना हो जाए और जब इसका घी रिलीज हो जाएगा तब हम इसको भून या फिर खुद को पानी पीना हो तो एक लड़ो खाएं और पानी पीले तो यह बहुत अच्छा रहता है कि घर में कोई चीज बनी रखी रहती है यहां पर हमारा वेशन लगबग भून चुका है तो इसमें हम तर्बूच के बीच डालेंगे यह बीच हमारे इन लड़ों में स्वात बढ़ाने के साथ साथ यह हेल्दी भी होते हैं और गर्मियों में इनका सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि यह सरीर को ठंड़क भी पहुँचाते हैं तो इसको भी डाल कर हम थोड़ा सा भून लेंगे यह सारी चीजे अच्छे से भून चुकी है इनमें बहुत पा रही है और खुसबू आने के साथ साथ इनमें अच्छा सा घी भी रिलीज हो चुका है तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने देंगे इसमें हम एक टी स्पून पीसी हुई इलैची का पावडर डाल देते हैं और एक कप भरके इसमें हम ब बूरा डालेंगे बूरा की जगे आप पीसी चीनी भी डाल सकते हैं जो नॉर्मल चीनी होती है उसको मिकसर जार में ग्राइंड कर लें और ग्राइंड करके उसको भी डाल सकते हैं हमने यहां पर बूरा का यूस किया है लेकिन आपको यहां पर एक चीज का और ध्यान देन कि हमें गरम-गरम बेसन में चीनी नहीं मिलानी है नहीं तो इसका पानी रिलीज हो जाएगा और हमारे लड्डू बिल्कुल बेकार हो जाएंगे इसलिए हमें जब हमारा बेसन बिल्कुल हलका सा गरम हो कि जिसको हम आराम से छू सकें उसी पोजीशन में हमें चीनी को डाल कर mix करना है आपको हमारे आज के इस बेशन की लटू की recipe कैसी लगी Please मुझे comment करके पताना और आपको बेशन के लटू पसंद है या नहीं पसंद है वो भी मुझे comment करके जरूर पताना अब हम इस mixture को अच्छे से हाथों से mix करेंगे क्योंकि इस पैचुला से ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा यहाँ पर चीनी के साथ बेशन अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इनके लड्डू बांद लेते हैं लड्डू आप छोटे बड़े अपने हिसाब से आपको जो साइज पसंद हो आप उस साइज के बना सकते हैं देखिए हमारा लड्डू कितना परफेक्ट बन कर तायार हुआ है और अब हम इसी तरह से अपने सारे लड्डू बना कर तायार कर लेते हैं तो ये लीजिए हमारे सारे बेशन के लड्डू बन कर तायार हो चुके हैं अब हम चलते हैं थोड़ी सी इनकी डेकुरेशन कर देते हैं जिससे कि ये देखने में और भी ज़्यादा सुन्दर लगेंगे तो इसके लिए हमने बारीक पिस्ता कट करके इनके उपर थोड़ा थोड़ा लगा दिया है और हमारे लड़ू खाने के साथ साथ देखने में भी बहुत खूपसूरत लग रहे हैं पता ही नहीं चल रहा है कि ये हमने घर पर बनाए हैं अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज एक लाइक जरूर करिएगा ज्यादा से ज्यादा अपनी फ्रेंड्स और फैमली में शेयर भी करिएगा अब हम आपको एक लड़ू तोड़ के दिखा देते हैं ये देखे कितने सॉफ्ट लड़ू बने हैं आज की बेशन के लड़ू की ये रेसिपी बहुत ही ज्यादा मस्त रेसिपी है तो आप भी इस रेसिपी को ट्राय जरूर करें और आपके बेशन के लड़ू कैसे बने मुझे कोमेंट करके जरूर बताना चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद